Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज अक्टूबर 26 को दो आर्टिकल डिस्कस किए जाएंगे। आज थोड़ा टाइम कंस्ट्रेंट होने के कारण हम दो ही आर्टिकल ले पाए हैं, बचे हुए आर्टिकल इस पूरे वीक में कवर कर लिए जाएंगे। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है ब्रीथलेस इन मुंबई। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से। दिल्ली के ऊपर सेम क्वेश्चन आ चुका है और मुंबई के ऊपर भी क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है, इसलिए यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। अच्छे से इसे सुनिए और इसके नोट्स ज़रूर बनाइए। जो तीन रीजंस मैंने दिए हैं, इसमें तीन रीज़न के बारे में डिस्कस किया है, उसके नोट्स ज़रूर बना के रखिए। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है वार्मिंग टाइज। ये आर्टिकल इंडो चाइना और भूटान रिलेशनशिप के ऊपर है। हम लोग इसमें बातचीत करेंगे भूटान और चाइना के रिलेशनशिप की, बॉर्डर कन्फ्लिक्ट की और उसके क्या इम्प्लीकेशन है इंडिया के लिए जियो स्ट्रेटेजिकली, प्लस इंडो और भूटान जो रिलेशनशिप है उसकी भी बात करेंगे। तो ये आर्टिकल आपके इंटरनेशनल रिलेशनशिप के पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है। साथ ही अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ अच्छे अच्छे कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। आइए शुरू करते हैं editorialanalysis। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है ब्रीथलेस इन मुंबई। ये आर्टिकल indianexpress में आया है और G S one, G S three mains के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है मेंस में कि दिल्ली में इतना ज़्यादा एयर पॉल्यूशन क्यों होता है, मुंबई और कोलकाता जैसे कोस्टल सिटीज़ में एयर पॉल्यूशन नहीं होता, जबकि दिल्ली, मुंबई, कोलकाता सारी ही मेट्रो सिटीज़ हैं और उस हिसाब से मेट्रो सिटीज़ होने के कारण दिल्ली में जितना पॉल्यूशन हो रहा है मुंबई में भी उतना पॉल्यूशन होना चाहिए, कोलकाता में भी होना चाहिए, पर ऐसा नहीं हो रहा है। इसके रीजंस क्या हैं, ये क्वेश्चन आपको मेंस में आ चुका है। रिसेंट जो हमारा आर्टिकल है जिस पे हम बात करेंगे वो मुंबई के एयर क्वालिटी क्राइसिस के ऊपर आया है। मुंबई में भी अब पॉल्यूशन धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। तो मुंबई को पहले क्या एडवांटेज था जो अब डिसएडवांटेज में कन्वर्ट हो गया है, मुंबई के हालत दिल्ली जैसी क्यों होती जा रही है, इन सारे मुद्दे पे हम लोग इस आर्टिकल के थ्रू बात करेंगे। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंस पर्सपेक्टिव से बिल्कुल पूछा जा सकता है। आपको रीजंस बताइए कि मुंबई की एयर क्वालिटी क्यों ख़राब हो रही है, और आपको जोग्राफिकल रीजंस बताने होंगे जो मेनली ज्योग्राफी से रिलेटेड हैं, उसके बारे में बातचीत करनी पड़ेगी। टोटल तीन रीजंस की हम बात करेंगे। नॉर्मल आप सारे रीजंस दे सकते हैं इनकी पॉल्यूशन बहुत बढ़ गया है क्योंकि एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, फॉर एग्जांपल कंस्ट्रक्शन वाला पॉल्यूशन बढ़ गया है, व्हीकल वाला पॉल्यूशन बढ़ गया है, जिसके कारण concentration of P M two point five और पी एम टेन की मात्रा बहुत बढ़ गई है, जिसके कारण एयर क्वालिटी डिटोरिएट हो रही है। ये सारी चीज़ें आप बोल सकते हैं, लेकिन तीन ऐसे हैं जो ज्योग्राफी वाले रीज़न होंगे, उसको मेंशन करना बहुत ज़रूरी है, जो हम इस आर्टिकल में डिस्कस करेंगे।
पी एम टेन और पी एम टू पॉइंट फाइव की बात कर लेते हैं तो बेसिकली ये पार्टिकुलेट मैटर हैं, ये जो छोटे-छोटे कण होते हैं धूल के, उसके साइज़ की बात करते हैं पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन। टू पॉइंट फाइव का मतलब होता है टू पॉइंट फाइव इंटू टेन की power of minus six micrometers. ये बेसिकली क्या बता रहा है, जो हमारा डायमीटर है एक कण का, एक छोटे से धूल के कण का जो डायमीटर है वो कितना है, two point five. P M ten वैसे ही क्या बता रहा है, टेन इंटू टेन की power of minus six metre. ये धूल के कण का डायमीटर है, साइज़ है। तो ये बेसिकली साइज़ बताता है और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है, आपको रेस्पिरेटरी इश्यूज़ हो सकते हैं पी एम टू पॉइंट फाइव का कॉन्सेंट्रेशन अगर बहुत ज़्यादा हो जाता है तो। अब शुरू करते हैं हमारा article. Mumbai has experience an air an enhanced air quality crisis during the post monsoon period for the second consecutive year. तो पोस्ट मानसून पीरियड में जो एयर क्वालिटी है वो क्राइसिस देखने को मिल रहा है कहाँ पर, मुंबई में। लगातार ये दूसरा साल है जब इस तरह का क्राइसिस हो रहा है और इसलिए उसके पीछे के रीजंस समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कैपिटल हैज़ रजिस्टर्ड मॉडरेट और पुअर एयर क्वालिटी इंडेक्स। जो हवाएं हैं अगर उसकी बात करें तो उसमें उसकी जो क्वालिटी है वो पुअर है, स्टिल दिल्ली से बेहतर है, लेकिन रिलेटिव टर्म्स में बात करें अगर मुंबई के रिलेटिव टर्म्स में तो बहुत ज़्यादा पुअर एयर क्वालिटी हो गई है। अब बात करते हैं इसके रीज़न्स की। उसके पहले हम मेन चीज़ जो इम्पोर्टेंट है, जो कोस्टल एरियाज़ होते हैं उनको क्या एडवांटेज होता है, दिल्ली जैसे एरिया जो कि लैंडलॉक एरिया है उसको क्या डिसएडवांटेज होता है उसको समझते हैं। आपने सी ब्रिज और लैंड ब्रिज के बारे में तो पढ़ा ही होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो अभी हम पढ़ लेते हैं, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है। डे टाइम की बात करते हैं। डे टाइम क्या होता है, जो सी होती है वो रिलेटिवली इतनी जल्दी गर्म नहीं होती है। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम ऑफ वाटर बहुत ज़्यादा हाई होता है ओशियंस का। हर एक लेयर धीरे धीरे करके हीट पास करती है और धीरे धीरे ये हीट करना शुरू होता है। वहीं लैंड एरिया की बात करें तो लैंड एरिया तुरंत गर्म हो जाता है। तुरंत जैसी गर्म होगा तो यहाँ की जो हवाएँ हैं वो ऊपर की तरफ बढ़ने लगेगी कन्वेक्शन के कारण। ऊपर हवाएँ चली जाएगी तो यहाँ से हवाओं का कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगा, कम, और यहाँ पर क्या बन जाएगा, लो प्रेशर। सी में ऐसे नहीं हो पाएगा तो यहाँ पर रिलेटिवली क्या रहेगा, हाई प्रेशर। तो डे टाइम में क्या होता है, सी से हवाएँ किस तरफ मूव करती हैं, लैंड की तरफ मूव करती हैं, और इसको क्या कहा जाता है, सी ब्रीज कहा जाता है। तो हवाएँ कहाँ जा रही हैं, सी से लैंड की तरफ डे टाइम पे, इसलिए मुंबई में ठंडी ठंडी हवाएँ चलेंगी और इस कारण से ह्यूमिड कंडीशन भी बहुत ज़्यादा बनी रहती है। अगर आप लोग वर्ल्ड कप मैचेस देख रहे हैं तो साउथ अफ्रीका के एक बैट्समैन को आपने हमेशा एक टॉवल ओढ़ते हुए देखा होगा जब भी वो बैटिंग करके वापस लौटते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को क्या कर रहे होते हैं, ठंडा कर रहे होते हैं, क्योंकि ह्यूमिड कंडीशन इतनी ज़्यादा रहती है मुंबई में उसके कारण जो है वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोगों को हीट का इशू आने लगता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी उनकी लॉस हो जाती है, जिसके कारण फिर वो ठंडे टॉवल ओढ़ना पड़ता है। तो मुंबई का जो सीज़न है वो सी ब्रीज़ के कारण ये ह्यूमिडिटी होती है। अब ये कब होता है? डे टाइम पे। अब नाइट टाइम पे बात करेंगे। नाइट के समय में क्या होगा, जो लैंड एरिया है वो तो तुरंत ठंडा हो जाएगा, लेकिन सी एरिया क्योंकि जब गर्म होने में टाइम लगता है तो ठंडा होने में भी टाइम लगेगा। हाई वॉल्यूम है बहुत ज़्यादा, water high volume of water है, तो इसलिए धीरे धीरे वो ठंडा होगा, तो ये एरिया लो प्रेशर बन जाएगा और land area high pressure. High pressure से लो प्रेशर हवाएँ मूव करेंगी, तो इसको हम क्या कहेंगे? लैंड ब्रिज कहेंगे। तो ये सी ब्रिज क्या होता है? जब हवाएँ सी से लैंड की तरफ मूव करती हैं, और लैंड ब्रिज क्या होता है? जब लैंड से हवाएँ सी के तरफ मूव करेंगी। तो दिन में हवाएँ कहाँ जाएंगी? लैंड की तरफ, वही हवाएँ सी के तरफ। तो इसमें क्या होता है, जितनी भी ये जो हवाएं चल रही हैं इससे जो भी पॉल्यूटेंट्स होंगे मुंबई पे, वो क्या होंगे, इस हवाओं के साथ बह जाएंगे, मूव कर जाएंगे। किस तरफ? सी के तरफ मूव कर जाएंगे। इसलिए जो एडवांटेज है कोस्टल एरिया जैसे मुंबई को और कोलकाता को, वो यही है कि यहाँ पर सी ब्रिज और लैंड ब्रिज चलती हैं, जिससे पॉल्यूटेंट्स एक जगह पे नहीं रह पाते हैं और उसके कारण जो एयर क्वालिटी है वो क्या ख़राब नहीं होती है। यही बेनिफिट जो एडवांटेज था मुंबई को, वो एडवांटेज अब डिसएडवांटेज में बदल गया है। अब उसके रीज़न क्या हैं? सबसे बड़ा रीज़न है अनयूजुअल वेदर। अनयूजुअल वेदर में पहला रीज़न है ला नीना का होना। ला नीना में क्या होता है? ला नीना में जनरली जो सी एरिया होता है वो रिलेटिवली ज़्यादा कोल्ड होता है। अब सी एरिया ज़्यादा कोल्ड होगा तो क्या होगा? सी एरिया ज़्यादा कोल्ड होने के कारण यहाँ पर हमने देखा था कहाँ, जो नाइट टाइम में अगर हम देखें तो नाइट टाइम में यहाँ पर लो प्रेशर बन रहा था। नाइट टाइम में, एक सेकेंड अच्छे से कर लेते हैं इसको। अब नाइट टाइम की बात करेंगे तो यहाँ लो प्रेशर बन रहा था, यहाँ हाई प्रेशर बन रहा था और लैंड ब्रिज जो है ब्लो हो रही थी, ठीक है, लैंड ब्रिज ब्लो हो रही थी। लेकिन ला नीना के टाइम ये लो प्रेशर नहीं बन पाएगा क्योंकि ये ऑलरेडी जो है कोल्ड है, ऑलरेडी ये क्या है, ज़्यादा ठंडा है। ला नीना में जनरली हमारा जो ओशियन एरिया है वो ज़्यादा रिलेटिवली ठंडा होता है, जिसके कारण यहाँ पर भी हाई प्रेशर होगा, यहाँ पर भी हाई प्रेशर होगा, तो हवाएं यहाँ से लैंड से सी के तरफ मूव नहीं करेगी, जिसके कारण जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो भी मूव नहीं करेंगे और वो मुंबई के ऊपर ही रहेंगे, जिसके कारण एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, पुअर हो जाएगा और एयर क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। तो हमारा फर्स्ट रीज़न क्या हो गया, अनयूजुअल वेदर में ला नीना का आना। लगातार तीन साल से ला नीना आ रहा था, इसी साल एल नीनो में वो क्या हुआ है, चेंज हुआ है। अब बात करते हैं नेक्स्ट रीज़न की। नेक्स्ट रीज़न हमारा क्या है, Delayed in the withdrawal of monsoon. Monsoon में, मानसून का जो विड्रॉल है उसमें डिले होने के कारण जो है यहाँ पर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। क्यों हो गया है ऐसा, समझते हैं। The withdrawal time of monsoon always plays a critical role in Mumbai air quality. The withdrawal is always followed by anti cyclonic circulation that was right above Mumbai and the surrounding region during the initial days of October. This led to weak ventilation in city. एक और चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है दिल्ली के केस में। दिल्ली में हमेशा विंटर में ही आपने देखा होगा कि इतना ज़्यादा पॉल्यूशन हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हवाएं जो हैं विंटर के समय में हवाएँ डिस्पर्स नहीं हो पाती हैं, क्योंकि हवाएं का मूवमेंट नहीं होता। जो कोल्ड एयर, कोल्ड हवाएँ होती हैं वो सरफेस के बहुत करीब आ जाती हैं, ऊपर से नीचे की तरफ डिसेंट होती हैं। और यहाँ पर जितना भी आप व्हीकल चला रहे हो इससे क्या होगी, धूल कण ऊपर उठ के इस हवाओं के पैचेस में या क्लाउड्स में या फॉग में क्या हो जाते हैं, ये ट्रैप हो जाते हैं। अब चूँकि हवाएँ नहीं चलती तो ये जो ट्रैप होने वाले पार्टिकुलेट मैटर हैं ये हमें सरफेस पे फील होते हैं, हमें एकदम महसूस होने लगते हैं और इसलिए एयर क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है दिल्ली में, स्पेशली कब, विंटर में या फेस्टिवल सीजन्स में। तो ये सारी चीज़ें डिस्पर्शन ना होने के कारण हो रही है। अगर ऐसे ही क्या हो, ऐसे ही मुंबई में भी हो तो सेम एयर क्वालिटी ख़राब होगी। तो जब मानसून डीले होता है तो मानसून जब भी विड्रॉ करता है तो एंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन होता है। एंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन में हमेशा डिसेंट होती है एयर, है ना। साइक्लोनिक सर्कुलेशन में एयर हमेशा क्या होती है, एसेंट होती है, ऊपर के तरफ बढ़ती है। और और एंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन में हवाएँ नीचे की तरफ मूव करती हैं। इसका मतलब हवा नीचे की तरफ मूव कर रही हैं, कॉन्सेंट्रेशन जो है कोल्ड ठंडी हवाओं का क्या हो रहा है, नीचे की तरफ बढ़ रहा है, जिसके कारण जो भी पार्टिकुलेट मैटर होंगे वो जमा हो जाएँगे। और यूजुअली जो डिस्पर्शन होता था लैंड ब्रीज और सी ब्रीज का वो नहीं हो पा रहा है। तो इस कारण से जो वीकनिंग ऑफ मानसून है उसके कारण भी एंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन हो रहा है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेंट्स जमा हो रहे हैं, डिस्पर्शन नहीं हो रहा है और उसके कारण एयर क्वालिटी इंडेक्स में बहुत ज़्यादा गिरावट देखी गई है। अब हमारा जो थर्ड रीज़न है उसको समझ लेते हैं। जो बहुत सारा वेस्टर्न घाट वाला एरिया है, वेस्टर्न घाट वाला एरिया माउंटेन एरिया है और माउंटेन एरिया है इसका मतलब यहाँ पर ठंडा होगा, ठंडा है मतलब हाई प्रेशर, गर्म है मतलब लो प्रेशर। तो यहाँ पर जो सरफेस है उससे कहीं ज़्यादा हाई एल्टीट्यूड पे एक हवाएँ चलती हैं और अपने साथ बहुत सारे डस्ट पार्टिकल मुंबई लेकर आ जाती हैं। तो ये हवाएँ जो ब्लो हो रही हैं किस तरफ से, ये हवाएँ जो हैं खंडाला और लोनावला तरफ से ब्लो होती हैं मुंबई के तरफ और अपने साथ बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेंट्स मुंबई में लेकर आती हैं। उसके बाद ये जो पॉल्यूटेंट्स हैं ये हवाएँ ऊपर रहती हैं, लेकिन मुंबई आके ये ठंडी हो जाती हैं और फिर डिसेंड करने लगती हैं। नवी मुंबई और कोस्टल रीजन में ये हवाएँ डिसेंड करने लगती हैं। वहाँ पर हवाएँ गर, जो गर्म हवा रहती है उसके साथ ये मिलती हैं, दोनों हवाएँ मिक्स हो जाती हैं। चूँकि ये ठंडी हवा है, गर्म हवा इसे मूव नहीं कर पाती है। जो पॉल्यूटेंट्स गर्म हवा के पास होते हैं, जो ठंडी हवा के पास होते हैं, दोनों मिक्स हो जाते हैं और ये वहीं सेटल कर जाती हैं। और सिमिलरली लैंड ब्रिज और सी ब्रिज नहीं चल रही है, उसके कारण फिर एयर क्वालिटी डिटोरिएट हो जाती है। ये सारी चीज़ें नॉर्मल टाइम पे सी ब्रिज और लैंड ब्रिज चलने के कारण क्या हो जाती है, क्लीन हो जाती है एयर। लेकिन चूँकि ये नॉर्मल टाइम नहीं है, ये अनयूजुअल वेदर कंडीशन है, इसलिए इन सारे रीज़न से एयर क्वालिटी बहुत ज़्यादा मुंबई की ख़राब हो चुकी है। तो ये हमारे तीन मेन रीज़न हो जाएँगे। इसके अलावा बाकी सारी आप चीज़ें लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ हो रही है, कोस्टल कॉरिडोर बन रहे हैं, मेट्रो में कई तरह की डिगिंग चलती रहती है, हमेशा पाइपलाइन ही डलती रहती है। पहले पहले सिटी बनाओ फिर पाइपलाइन डालो, फिर सिटी बनाओ फिर पाइपलाइन डालो, ये जो चलते रहता है अपने इंडिया में, हमेशा आधी रोड खुद ही रहती है। उसके कारण P M ten, P M two point five उसका कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। अब इसके सॉल्यूशन क्या होंगे, इसे समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो मुंबई में ऐसा हो रहा है तो ये हमें डिनाइल मोड से ऊपर उठना पड़ेगा और एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि मुंबई में इशू पॉल्यूशन का आने लगा है, जैसे दिल्ली में आ रहा है। दिल्ली पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, उसी तरीके से अब मुंबई पे भी हमें फोकस करना पड़ेगा और लॉन्ग टर्म मिटिगेशन प्लानिंग करनी पड़ेगी। For example air shed map करना पड़ेगा, वो एरिया जहाँ पर पॉल्यूटेंट्स ट्रैप हो रहे हैं, ताकि जो है हम उसको क्या कर सकें, उसको डील कर सकें, एयर क्वालिटी वहाँ की बेहतर कर सकें। Because climate change is leading to extreme and unusual weather events and precipitation changes in ecosystem. Mumbai में बहुत ज़्यादा जो है इशू हो सकता है। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा क्लाइमेट चेंज का असर कहाँ पर देखने मिलेगा? कोस्टल एरियाज़ में। इसलिए हमें बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, लॉन्ग टर्म मिटिगेशन प्लानिंग करने की ज़रूरत है, ताकि एंथ्रोपोजेनिक एमिशन को भी कम किया जा सके। तो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दो सॉल्यूशन की इसमें बातचीत की गई है। शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं? सबसे पहला सॉल्यूशन तो यही है कि आप पहले प्रॉब्लम को समझें। Understanding and accepting the problem is half solution. ठीक है, ये लाइन आप याद कर सकते हैं, इसको कहीं पर भी किसी भी क्वेश्चन में टीप दीजिए तो आपका एक पॉइंट बन जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्या है, we need to own the data coming from reliable scientific sources rather than living in denial. ठीक, नेक्स्ट है हमारा cordoning off construction site with green curtains. तो जो कंस्ट्रक्शन साइट है उसको ग्रीन कर्टेन से कोशिश करेंगे कि कंस्ट्रक्शन साइट के आसपास जो है पेड़ पौधे इन सारी चीज़ों को लगाया जाए।
Regular spraying of water to dampen dust particle, लगातार पानी का छिड़काव करें। क्यों? क्योंकि अगर जब डस्ट पार्टिकल हवा में होते हैं उसमें पानी डाल दीजिए, वो नीचे ज़मीन में सेटल हो जाते हैं। तो हमें बार बार स्प्रेइंग करना पड़ेगा, बहुत ज़रूरी है। दिल्ली में ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हमें होती हुई दिखती हैं। Prevent them from becoming the airborne, faster implementation of fossil fuel less transportation. हमें आने वाले टाइम में फॉसिल फ्यूल लेस ट्रांसपोर्टेशन पे स्विच करने की ज़रूरत है। Ensuring smooth traffic flow to overcome snarl check pollution in the short term. और जो एयर पॉल्यूशन है जैसे ऑड इवन है, इस तरह के जो सॉल्यूशंस हैं हम इसको भी क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं मुंबई जैसी कंट्री, सॉरी मुंबई जैसी सिटी में। Transitioning to electric vehicle, addressing solid waste management, cleaning up dumping ground and adapting industrial toxin management can improve air quality in medium term. ठीक है, तो मीडियम टर्म में क्या है, हमें ईवी में स्विच करना है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को प्रॉपर एड्रेस करना है, जो क्लीनिंग डंपिंग ग्राउंड है उसको क्लीन, जो डंपिंग ग्राउंड्स हैं उन्हें बेहतर तरीके से क्लीन करना है जिससे जो एयर पॉल्यूशन है वो कम हो सके। ये सारे आपको क्या हो जाएंगे, आपके सॉल्यूशंस हो जाएंगे। एक बार इसको रीड कर लीजिए, ये सॉल्यूशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। कोई भी क्वेश्चन आ जाता है आपको एनवायरनमेंट से रिलेटेड तो ये सॉल्यूशन हर जगह क्या हो जाएंगे, काम आ जाएंगे। ठीक है, तो ये मेन हमारा क्या था, मेन हमारे रीजंस थे कि मुंबई में एयर क्वालिटी क्यों ख़राब हो रही है। होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट आर्टिकल है वार्मिंग टाइज। ये आर्टिकल thehindu में आया है और G S two international relationship के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके मेंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये आर्टिकल भूटान और चाइना रिलेशनशिप के ऊपर आया है और बेसिकली हमारा जो फोकस होगा वो किस चीज़ पे होगा कि इंडिया में क्या इम्प्लीकेशन होंगे भूटान और चाइना के जो रिलेशनशिप हैं उसके। अगर हम थोड़ी हिस्ट्री की बात करें तो 1949 में इंडिया ने एक फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की थी। उसके हिसाब से इंडिया फॉरेन पॉलिसी गाइड करेगा भूटान की, ऐसा उसमें मेंशन किया गया था। 2007 तक के जो है ये फ्रेंडशिप ट्रीटी कंटिन्यू रही। उसके बाद इंडिया ने दोबारा से फ्रेंडशिप ट्रीटी जो है उसमें थोड़े चेंजेस किए, क्योंकि बहुत सारे लोग भूटान की सॉवरेनिटी पे सवाल उठाने लगे थे कि इसमें क्लियरली ये कहा गया था कि इंडिया ही उनकी फॉरेन पॉलिसी चला रहे हैं। तो 2007 में दोबारा से फ्रेंडशिप ट्रीटी बनाई गई, उसमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट ऑफ आर्म्स भी जो है क्या दिया गया, अथॉरिटी दी गई भूटान को कि अगर वो चाहें तो वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं, इंपोर्ट कर सकते हैं, फॉरेन पॉलिसी भी स्टीयर कर सकते हैं अपने हिसाब से, बस इंडिया का जो इंटरेस्ट हो वो हार्म नहीं होना चाहिए। तो ये न्यू हमारी फ्रेंडशिप ट्रीटी है। हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि हमारे जो भूटान के साथ कल्चरल टाइज़ हैं वो बहुत पुराने हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। इवन इंडिया में भूटान के लोग जॉब्स भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे प्रोविजंस जो है भूटान के लोगों के फेवर में इंडिया और भूटान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसमें दिए गए हैं। अब बात करते हैं जो रीसेंट इवेंट हुए हैं उसके बारे में।
रीसेंट इवेंट क्या हुए हैं? The Bhutan foreign minister recent visit to China was unprecedented on several levels. Bhutan and China do not maintain diplomatic relationship. Recently जो फॉरेन मिनिस्टर हैं भूटान के, वो कहाँ पर विजिट किए हैं? चाइना में। और ये पहली बार है जब भूटान के फॉरेन मिनिस्टर कहाँ विजिट किए हों? चाइना। मतलब फर्स्ट टाइम ऐसा कोई विजिट हुआ है कहाँ पर? चाइना में। अभी तक दोनों के बीच में कोई भी डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप नहीं थे। चाइना और भूटान के बीच में कोई डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं थे। इसलिए मैंने आपको जो 2007 और 1949 की ट्रीटी है उसका जिक्र किया था। इसमें इंडिया foreignpolicy कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, गाइड कर रहा है या फिर कंट्रोल कर रहा है। इसलिए यहाँ पर डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप दोनों कंट्रीज़ के बीच में कभी नहीं बन पाए। ठीक है, तो ये जो मीटिंग है इसके बहुत ज़्यादा अनप्रेसिडेंटेड रिजल्ट्स आए हैं, उन पे हम फोकस करेंगे। The main purpose was the holding of boundary talks that have not taken place in more than seven years. 1984 में बाउंड्री टॉक्स पहली बार शुरू हुई थी। भूटान और चाइना के बीच में भी बाउंड्री कन्फ्लिक्ट चल रहा है, उसको रिजॉल्व करने के लिए फर्स्ट टाइम टॉक्स कब शुरू की गई थी? 1984 में। 1996 में चाइना ने ऑफ़र किया था, क्या ऑफ़र किया था? ये जो नॉर्थर्न एरिया है, ये जो कन्फ्लिक्ट जोन है, जिसका नाम क्या क्या है, बेयुल, खेम, खेमपा जोंग, मेनचुमा वैली, ये सारे जो रीजन हैं ये भूटान को देने के लिए चाइना तैयार हो गया था। लेकिन वो कौन सा साइड मांग रहा था? वेस्टर्न साइड मांग रहा था, डोकलाम वाला रीजन मांग रहा था। डोकलाम वाला रीजन क्यों मांग रहा था? अगर हम इस मैप से समझने की कोशिश करें तो डोकलाम रीजन ये है। नॉर्दर्न रीजन चाइना ने क्या कहा कि ऐसा करो आप, जो नॉर्दर्न रीजन है, जो कन्फ्लिक्ट जोन है वो आप रख लो और ये जो डोकलाम वाला रीजन है ये हमको दे दो। अब ये जो डोकलाम रीजन है, अगर आपको 2017 का एक इंसिडेंट याद हो तो डोकलाम इंसिडेंट हुआ था और ये ट्राई जंक्शन रीजन है। यहाँ पर इंडिया के लिए ये बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक पॉइंट है। ये बेसिकली चिकन नेक कहलाता है। चिकन नेक एरिया, अगर इस पॉइंट पे किसी भी तरीके से चाइना अटैक करके कंट्रोल कर लेता है तो पूरा नॉर्थ ईस्ट अलग हो जाएगा इंडिया से, और ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजिक पॉइंट है इंडिया के लिए। इसलिए यहाँ पर चाइना की प्रेजेंस इंडिया बिल्कुल नहीं चाहता है। इसी कारण से ये जो टॉक्स हैं, ठीक है, 2017 के बाद से पूरी तरीके से ख़त्म हो गई थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर डोकलाम रीजन में चाइना ने अपनी प्रेजेंट असर, अपनी जो प्रेजेंस है उसे असर्ट की थी। इंडिया ने यहाँ पर फिर अपनी प्रेजेंस असर्ट की और भूटान ने भी उन्हें कहा कि आप प्लीज़ इस रीजन से चले जाइए, ये कन्फ्लिक्ट जोन है और ये उन्हीं का टेरिटोरियल एरिया है, उस पर भूटान ने अपनी सॉवरेनिटी असर्ट करने की कोशिश की थी।
उसके अलावा जो रीसेंट इंसिडेंट हुआ है वो है साकतेंग रीजन, जो ईस्टर्न साइड है साकतेंग रीजन, इसे भी जो है अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा मानता है कौन, चाइना। और चाइना अरुणाचल प्रदेश को अपना सदर्न तिब्बत का पार्ट मानता है, ठीक है। तो ये वाला जो रीज़न है ये किसका रीज़न है, अरुणाचल प्रदेश का, और चाइना के हिसाब से ये, ये रीज़न भी काय में आता है, सदर्न तिब्बत में आता है। तो ये भी रिसेंटली पहली बार क्लेम किया गया है उनके द्वारा। तो सात साल 2017 के बाद से टॉक्स नहीं हुई थी और अभी जो फॉरेन मिनिस्टर विजिट हुई है उसमें ये डिसाइड किया गया है कि क्या किया जाएगा, वापस बातचीत की शुरुआत की जाएगी ताकि जो कन्फ्लिक्ट है, बॉर्डर इशू है, उसे रिजॉल्व किया जा सके। उसके साथ साथ कई सारे कॉपरेशन एग्रीमेंट भी साइन हुए, जिसमें बात की गई कि new joint technical team for delimitation and demarcation of boundary क्या की जाएगी, बनाई जाएगी। न्यू टेक्निकल टीम बनाई जाएगी जिससे परिसीमन किया जा सके बॉर्डर का। उसके बाद जो है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो फॉरेन मिनिस्टर हैं चाइना के, उन्होंने जॉइंट स्टेटमेंट में क्या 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 कहा है कि सून इस्टेब्लिश किया जाएगा डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप और बाउंड्री जो नेगोशिएशन है उसे कंक्लूड किया जाएगा। ये वाली चीज़ इंडिया के लिए बड़ी चिंता की बात है। अभी तक के कोई डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप नहीं थे, सारा का सारा जो रिलेशनशिप था वो इंडिया का, वो सॉरी भूटान का इंडिया के गाइडेंस के थ्रू ही चल रहा था। अब डायरेक्ट जो है ये इंडिपेंडेंस दिखाई देने लगी है भूटान की फॉरेन पॉलिसी में। अगर डिप्लोमेटिक टाइज बनेंगे तो उन्हें चाइना की तरफ से प्रेशर भी बढ़ेगा और वो प्रेशर इंडिया के लिए सही नहीं है। इंडिया का जो चिंता है वो चिंता करना एकदम स्वाभाविक है। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है geo strategic reason, geo strategic significance of this particular Bhutan country. क्यों है जियो स्ट्रेटेजिक? एक तो ये बफर एरिया है, दूसरा चिकन नेक वाला एरिया हो गया, तीसरा साउथ जो ईस्टर्न वाला एरिया हो गया जो बॉर्डर कन्फ्लिक्ट है, यहाँ पर इंडिया प्रेजेंस बिल्कुल भी नहीं चाहता चाइना की। इन ऐसे प्लेसेस पे जो स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है वहाँ चाइना की प्रेजेंस नहीं चाहता। इसलिए जो जो बॉर्डर जो बॉर्डर इशू है भूटान का, उसमें भूटान से ज़्यादा चिंता इंडिया को है, ठीक, इसलिए इंडिया काफ़ी चिंतित है। हालांकि जो भूटान के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने रिसेंट इंटरव्यू में कहा था कि ये जो डीलिनेशन और डिमार्केशन होगा बाउंड्री का, वो इंडिया के इंटरेस्ट के अगेंस्ट में नहीं किया जाएगा किसी भी हालत में। ये हमारा जो है मेन इशू है, ठीक। तो ये बेसिकली आपका क्या हो गया, ये बेसिकली हमारा आर्टिकल हो गया। इंडिया कैसे डील करे, इंडिया को ये एक्सेप्ट तो करना ही पड़ेगा कि आज नहीं तो कल डिप्लोमेटिक टाइज चाइना और भूटान के बीच में बन नहीं थे, और ये जो बॉर्डर टॉक्स है वो भी होना होना लाजमी था, मतलब होना था ही, क्योंकि बिना उसके रिजॉल्व नहीं किया जा सकता। बस इंडिया को ये है, इंडिया को भूटान पे ट्रस्ट करने की ज़रूरत है और अपने जो इंटरेस्ट हैं उसको भूटान के इंटरेस्ट के साथ अलाइन करने की ज़रूरत है। भूटान पे थोड़ा कॉन्फिडेंस दिखाने की ज़रूरत है। और जिस तरीके से 2017 में इंडिया ने डोकलाम इशू को रिजॉल्व करने की कोशिश की थी, भूटान के साथ खड़ा था, उसी तरीके से इंडिया को आगे भी भूटान के साथ खड़े रहने की ज़रूरत है। यही बेसिकली इसमें एंड में कहा गया है। अब दोनों के बीच के रिलेशनशिप की बात कर लेते हैं। जियो स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस मैं बता ही चुका हूँ, ये बफर एरिया है इंडिया और चाइना बॉर्डर के बीच में, इसलिए ये बीच का है, बीच का कंट्री है, दोनों के बीच में डिस्टेंस मेंटेन किया हुआ है, तो इसका जियो स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस तो है ही। बॉर्डर डिस्प्यूट के बारे में हमने बात कर ली। इकोनॉमिक रिलेशन की बात करें तो इंडिया जो है लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है भूटान का। 80% इम्पोर्ट एक्सपोर्ट जो है क्या हो रहा है वो इंडिया से ही होता है। और इसमें इशू क्या है कि ये ट्रेड डेफिसिट है, किसके फेवर में, इंडिया के फेवर में है और अगेंस्ट किसके है, भूटान के अगेंस्ट में। कल्चरल टाइज की बात करें तो ये भी मैं जिक्र कर चुका हूँ, इंडिया और भूटान में बहुत पुराने संबंध हैं, बहुत ज़्यादा कल्चरल संबंध हैं। भूटान से लोग यहाँ आके जॉब भी कर सकते हैं, ये बहुत बड़ी बात है, किसी भी कंट्री दूसरी कंट्री के आके लोग यहाँ पर इंडिया में जॉब कर रहे हैं। नेक्स्ट है हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। जो मेन रिसोर्सेज हैं, जो मेन रेवेन्यू है, वो किससे आता है, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट से आता है। और इंडिया इसमें बहुत बड़ा रोल अदा कर रहा है। इंडिया सारी इलेक्ट्रिसिटी भी खरीदता है किससे, भूटान से। लेकिन और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स भी चला रहे हैं जिसमें हाइड्रो पावर प्लांट डेवलप किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन उसका इशू क्या है, बहुत इम्प्लीमेंटेशन डिले हो रहा है, इंडिया के सारे प्रोजेक्ट डिले ही होते रहते हैं। इंडिया साथ में जो एनवायरमेंटल इनिशिएटिव हैं भूटान के, उसको भी सपोर्ट कर रहा है, कार्बन न्यूट्रल इनिशिएटिव को। अगर आपको याद हो तो ग्रॉस हैप्पीनेस इंडेक्स किसके द्वारा दिया गया था, भूटान के द्वारा, ठीक है। तो इन सारी सब चीज़ों में भूटान को इंडिया पूरे तरीके से सपोर्ट कर रहा है और यही इसके क्या हो गए, हमारे इंडिया भूटान के रिलेशनशिप हो गए। होपफुली ये आर्टिकल आपको समझ में आ गया होगा।